Hello everyone, welcome to kitchen champ. आज हम गाजर की बहुत ही टेस्टी और अनोखी मिठाई बना करके तैयार करेंगे। तो दोस्तों, आप इस मिठाई को एक बार बना के खा लोगे तो आपका पेट भर जाएगा, लेकिन मन नहीं भरेगा। ये इतनी टेस्टी बनती है, लाजवाब, मुँह में घुल जाने वाली। और ये घर में सभी को पसंद आने वाली मिठाई है। और इस मिठाई को बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए अमेजिंग सी गाजर की मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो अब मैंने सर्दियों में मिलने वाली लाल लाल तीन गाजर ले ली हैं, तो इनका सीज़न जाने वाला है। तो हम अच्छी अच्छी टेस्टी टेस्टी गाजर की मिठाइयाँ बना करके मज़ा ले लेते हैं। वैसे तो हर एक सब्ज़ी पूरी साल मिलती है, लेकिन जब सीज़न में खाते हैं तो उनका टेस्ट ही कुछ और होता है। तो हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे सभी गाजर को। तो मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में गाजर को कट कर लिया है। अगर आपकी गाजर लाल कम है अंदर से, यानी कि बीज का पार्ट थोड़ा सफ़ेद सफ़ेद ज़्यादा होता है, तो आप उसे हटा सकते हैं। अब हम सभी गाजर के टुकड़ों को इस मिक्सी जार के अंदर डाल देंगे और बारीक महीन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने बारीक पेस्ट बना लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी ले ली है और दो चम्मच गाजर वाला पेस्ट इस कटोरी के अंदर डाल देंगे। ये पेस्ट हम बाद में काम में लेंगे। अब इस कटोरी वाली पेस्ट को साइड में रख देंगे और गैस के ऊपर मैंने एक पैन रख दिया है और अब डाल देंगे दो चम्मच घी और गैस ऑन कर देंगे और घी को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे और अच्छे से पैन के अंदर घी को फैला देंगे। और अब डाल देंगे हमारे गाजर वाला पेस्ट जो हमने अभी बना करके तैयार किया है। तो गाजर का पेस्ट मैंने डाल दिया है। और अब डाल देंगे आधा कप सूजी। अब यहाँ पर एक कप गुनगुना सा दूध लिया है मैंने, तो आधा कप सूजी डाली थी, सेम वही कप डालना है भर करके। तो दूध मैंने डाल दिया है और अब फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। जैसे जैसे हम चलाते जाएंगे, अच्छे से मिक्स करते जाएंगे,
वैसे वैसे ये पेस्ट थिक होता जाएगा।
तो अभी यहाँ पर चलाते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं, तो ये थोड़ा थिक हो गया है। तो अब हम थोड़ी देर के लिए और चलाएंगे ताकि एक डो फॉर्म में बन करके तैयार हो जाए। तो ऐसी चीज़ों को नॉन स्टिक पैन में तो बनाना आसान है, लेकिन स्टील के पैन में नीचे चिपक सकता है। तो आपको लगातार चलाते हुए इसे चलाते रहना है, बीच में छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। तो अब यहाँ पर चलाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये पेस्ट डो फॉर्म में हो गया है। तो डो हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे।
तो आपका पेस्ट गाजर का थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा होगा, उसके हिसाब से टाइम एक दो मिनट कम या ज़्यादा लग सकती हैं।
अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन रख दिया है और इस डो को इस बर्तन के अंदर डाल देंगे।
और अब इसे ढक करके 10 मिनट तक के लिए साइड में रख देंगे। थोड़ी बहुत सूजी हमारी फूलेगी, तब तक हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, क्योंकि हम इसमें दूध डालेंगे ताकि दूध नीचे चिपके नहीं। और अब डाल देंगे तीन कप दूध।
तो हमने सूजी डाली थी ना, सेम उसी कप से तीन कप दूध डालना है। अब गैस ऑन कर देंगे और फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक के लिए अच्छे से दूध को उबलने देंगे। तो दूध तीन कप से पौने तीन कप हो जाएगा, तब तक इसे चलाते रहना है बीच बीच में। तो अब यहाँ पर दूध को पकाते हुए तीन मिनट हो चुके हैं और ये तीन कप से पौने तीन कप दूध हो चुका है। ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी में मिश्री ले ली है और इसे बारीक कूट करके पाउडर बना लेंगे। तो मैंने मिश्री का पाउडर बना लिया है, आप चीनी भी डाल सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स होने देंगे, एक उबाल आने देंगे ताकि मिश्री अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए। तो मिश्री हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है और अब जो दो चम्मच गाजर का पेस्ट निकाला था ना, उसको डाल देंगे। कलर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसका बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाएगा दूध का और ये टेस्टी भी बन जाएगा रबड़ी सी। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक उबाल आने देंगे ताकि ये पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये गाढ़ी सी रबड़ी हमारी बन करके स्वादिष्ट सी तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं हमारी सूजी वाले डो की तरफ। तो इस डो को ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, तो ढक दिया था इसलिए पपड़ी भी नहीं आई इसके ऊपर और ये ज़्यादा ठंडा भी नहीं हुआ है। तो हम हाथों से छूस के ना ऐसा ही है ये। और अब हम हाथों से हाथों के थोड़ा घी या फिर तेल लगा करके इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। तो ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है क्योंकि हम इन्हें स्टीम करेंगे तो ये और भी फूलेंगे, इसलिए इसे छोटी-छोटी बनानी है। तो मैंने यहाँ पर 19 से 20 गोलियाँ बना करके तैयार कर ली हैं। अब मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख दी है और एक गिलास पानी डाल देंगे और कढ़ाई के ऊपर जाली का एक बर्तन रख दिया है, आपके पास जैसा भी हो आप यहाँ पर ले सकते हैं। और मैंने नीचे इसके घी भी लगा दिया है अच्छे से, तो घी से ग्रीस कर देना है। और अब हमने जो गोलियाँ बनाई हैं ना, वो जितने भी आएंगे ना उतने थोड़ा-थोड़ा गैप रखते हुए सभी गोलियों को रख देंगे। तो गोले मैंने यहाँ पर रख दिए हैं और अब इन्हें ढक देंगे और पाँच मिनट तक के लिए लो फ्लेम पर इन्हें स्टीम होने देंगे। तो अब यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से भाप में पक चुके हैं। अब हम इन्हें थोड़ा ठंडा होने देंगे ताकि बाहर निकाल सकें। तो अब हम चलते हैं हमारी रबड़ी वाली कढ़ाई की तरफ। तो यहाँ पर ये जो हमने गोलियाँ बनाई थी ये ठंडे हो चुके हैं, छूस के ना ऐसी हैं ये। तो अब सभी ये रबड़ी के अंदर डाल देंगे। तो रबड़ी वाली कढ़ाई का गैस ऑफ कर दिया था मैंने, नीचे रख दी थी इसको। अब फिर से गैस ऑन कर देंगे और ये जो हमने गोलियां बनाई हैं ना, डाली है ना, इन्हें चार से पाँच मिनट तक के लिए अच्छे से पकने देंगे दूध के अंदर, ताकि इनके अंदर तक ही थोड़ा बहुत रस चला जाए और हमारी मिठाई टेस्टी बन जाए। और बीच-बीच में चलाते रहेंगे और फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। तो अब यहाँ पर इन्हें पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो गए हैं। और अब यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काजू बादाम को कट कर लिया है और ये डाल देंगे।
आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं जो भी आपके पसंद हो। अब आधा चम्मच इलायची पाउडर भी डाल देंगे, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी मिठाई के अंदर और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब गैस ऑफ़ कर देंगे और कढ़ाई को गैस से नीचे रख लेंगे। तो गाजर की बहुत ही स्वादिष्ट और अनोखी मिठाई हमारी बन करके तैयार हो गई है। तो दोस्तों, आप भी एक बार से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी ये मिठाई, बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और बहुत ही हेल्दी भी है ये। अगर आपको गाजर की मिठाई ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, जितना हो सके इसे शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर नहीं भी पसंद आई है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।